धोखे दिए नहीं हैं जनाब, धोखे खाए हैं। धोखे खाने वाला तो फिर भी रो धो के सब्र करके फिर से अपनी पोजीशन में सेटल हो जाता है। पर यकीन मानिए, धोखा देने वाले कभी भी सुकून की ज़िंदगी नहीं जी सकते। जो लोग बहुत अच्छे होते हैं, बहुत इमोशनल होते हैं, बहुत सेंसिटिव होते हैं, और ये इतिहास गवाह है कि सबसे ज़्यादा तकलीफ़ें भी उन्हीं को मिलती हैं, क्योंकि वो सभी को अपने जैसा समझ लेते हैं। पर फिर भी कोई बात नहीं, क्योंकि इमोशनल, सेंसिटिव और अच्छे होना सभी के बस की बात नहीं है। ये जीन्स की और खून की और परवरिश की बात है। तो अच्छी बात है कि संस्कार किसी को लूटने के, धोखा देने के, रुलाने के नहीं मिले, कंधे पे हाथ रख के ये कहने के मिले हैं कि हम हैं तुम्हारे पीछे। अजनबियों के साथ भी खड़े होने के लिए जिगरा चाहिए, किसी की छोटी सी मदद करने के लिए भी हिम्मत चाहिए। ये प्रैक्टिकल दुनिया और अभी पैंडमिक के बाद लुटेरों से भरी हुई दुनिया, न जाने कब इसका अंत होगा और कब वो दुनिया वापस आएगी जो सोचते हैं शायद कभी नहीं आएगी, क्योंकि पैसे की दौड़ भी उतनी ही बढ़ गई है जितनी बीमारियाँ बढ़ गई हैं और जितने डॉक्टर्स की ब्रांचेस बढ़ गई हैं। मतलब कि हर एक चीज़ का एक अलग डॉक्टर है ना। और पहले तो सिर्फ एक ही डॉक्टर नब्ज़ पकड़ के सब कुछ बता दिया करते थे, एक्सरे होते थे जिससे बीमारियाँ पकड़ी जाती थी। अभी तो जितने बॉडी के पार्ट्स हैं और जितने बॉडीज में ऑर्गन्स हैं, सबके अलग अलग डॉक्टर्स हैं, सबकी अलग अलग मेडिसिन है, और इसी हिसाब से खर्चे भी बढ़ते जा रहे हैं और बेईमानी भी बढ़ती जा रही है। ईमानदारी सबके बस की नहीं, और मुझे लगता ही नहीं कि ईमानदारी होगी या होनी चाहिए। पता नहीं मैं कौन से युग की बातें कर रही हूँ, पर एक युग ऐसा भी है जहाँ पे ऐसे लोग भी रहते हैं जो सब कुछ खो जाने के बाद भी किसी और चीज़ के खोने की परवाह नहीं करते, बस वैसे ही रहते हैं। पर हाँ, एक चीज़ ज़रूर हो जाती है कि वो लोग सबसे दूर हो जाते हैं, क्योंकि शायद वही बेटर है। अपने आप को डैमेज करने से कोई फ़ायदा नहीं, दुनिया से टकराने का कोई फ़ायदा नहीं। टकराओ अपने लिए, अपने मकसद के लिए और कुछ पाने के लिए। लोगों के मुंह लगने की क्या ज़रूरत है, है ना?